बालिवुड एक्टर विक्की कॉशल और तापसी पन्नो ने बड़े परदे पर एक बहतरिन जोड़ी बनाई थी दोनों फिल्म मनमर्जिया में साथ दिखाई दिये थे इस फिल्म में दोनों का रिश्टा गर्ल्फरेंड और बॉइफरेंड का दिखाया गया था आपको बता दें विक्की कॉशल और तापसी पन्नो रियल लाइफ में भी काफी अच्छे दोस्त हैं वहीं तापसी की बात करें तो उन्होंने अपने चोटे से करियर में नाम शबाना थब पल्क पिंक और बदला जैसे फिल्मों में बेबाक छवी बनाई है तापसी ने एक इंटर्वियू में बताया था कि विक्की कॉशल एक एक्टर होने के साथ एक अच्छे पती भी बन सकते हैं दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जरूर कीजी ताकि हमारी लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुचते रहे कुछ वक्त पहले तापसी पन्यू और विक्की कॉशल एक शो में गए थे जहां तापसी से कई फनी सवाल पूछे गए थे उन्ही सवालों में से एक सवाल था कि आप किसके साथ हुक अप करना चाहती हैं और किसके साथ शादी करना चाहेंगी और किसे मारना चाहेंगी जिसके जवाब में तापसी ने कहा था कि मैं वरुन धवन के साथ अफेयर करना चाहूंगी और विक्की कोशल के साथ शादी करना चाहूंगी साथ ही आक्टर अभी शेक बच्चन को मारना चाहूंगी तापसी पन्नो के फिल्म बदला एक बड़ी हिट साबित हुई थी इस फिल्म में उनके साथ अमिता बच्चन भी नजर आये थे उसके बाद एक्टरेस गेम ओवर सांड की आँख और मिशन मंगल जैसी फिल्मों में नजर आई थी वहीं विक्की के वर्क फ्रेंट की बात करें तो विक्की कोशल जल्द ही शूजीत सरकार की सरदार उदम सिंग में नजर आएंगे इस फिल्म में वो बिलकुल ही अलग किरदार निभाते हुई दिखाई देंगे